आज हम अध्याए एक वास्तिक संख्याएं के बारे में अध्यन करेंगे सबसे पहले हम आर्टिकल यूकलिट ब्यभाजन प्रमेइका के बारे में देखेंगे इसमें आप सभी को एक समिकन देखा रहा है जिसमें चर ए, बी, क्यू, आर का उप्योग किया गया है और जहाँ पर चर आर कमान जो है, बी से कम होना चाहिए यहाँ पर ए क्या है, ए को हम भाज़े कहते हैं, बी को भाज़क कहते हैं, क्यू को भागफल कहते हैं, आर को सेसपल कहते हैं यहां पर बच्चे देखेंगे, हमने एक उधार्ण लिया है, सत्रा बराबर छे गुड़ दो बर्धन पांच, इसका मलब यह होता है, कि जब हम छे का भाग सत्रा में देते हैं, तो सेसफल हमको जो पांच मिलता है, तो पांच यहां पर क्या है? सेसफल, और छे क्या है? मान दिया हुआ है, और हमको Q और R का मान गयाद करना है, इस कॉस्टन को नूट करिए, और हम इसमें B का भाग A में दे करके भागफल और सेसफल गयाद करेंगे, अब हम Euclid विभाजन एलोगरित्म की विधी द्वारा, SCF, हाइस्ट कामन फेक्टर निकालने की विधी गय हैं, तो भागफल Q आता है, और सेस पर R आता है, यदि R का मन जीरो है, तो यहाँ पर D जो है SCF होगा, और यदि R का मन जीरो नहीं है, तो हम D और R पर यही पिक्रिया दोर आएंगे, जिए आप कुछ कॉसर नुट कर लिए, जिए आपको करना है, और एक उधारन दोर हम इ संख्या लिए है, और भाजक संख्या 4052 लिए है, तो जब हम 4052 का 1256 भाग देते हैं, तो भागफल 3 पराप्त होता है, और सेस पर 420 पराप्त होता है, तो हम यहाँ देखते हैं, जो 420 है, वैस 0 के बराबन नहीं है, इसलिए हम यह पिक्रिया को फिर से दोर आएंगे, और 4 में भाग देते हैं तो भाग प्ल नो आता है और सेख फल जीडरो नहीं आता है यहां 272 जो है जो कि जीरो नहीं है इसलिए इसफिक्ये को फिर दोहराएंगे और 148 का 242 में भाग देगे और हमको सेसफल 124 प्राप्त होगा अभी फिर सेसफल 0 नहीं है इसलिए इस पिक्किया को फिर दोहराएंगे और हमको 124 का 148 में भाग देते हैं और हमको सेसफल 24 प्राप्त होता है अब हम देखते हैं कि यह पिक्किया फिर से दोहराना पड़ेगी क् गोग्य अभी जिरो सेभफंट्य नहीं पराप्ट और 124 Sureफए चार पराप्ट होता है अभी 64 नहीं है इस ली पर कियागा दोह आएंगे और हुँ 24 में जब 4 और सेभफंट्य तो 24 आता है अब यहां सेभफंट्य जीरो आ अप्पल के जो पेयर हैं, इनके सबके SCF जो हैं चार होंगे. इनको आप करके चेक करके देखेंगे कि यह पर भाज और भाजक, इन Factor को हम ने यूज किया है और इन सारों के SCF जो है, चार के बराभर होंगे, इनको आप करके चेक करेंगे. इसमें हमने तीन कॉस्टन आप झात्रों के लिए लिखे हैं इनमें हमको सभी तीनों कोस्टन में SEF ग्यात करना है इन बच्चे को NOTE करें और इसको करने की कोसिस करें यहाँ बच्चे देखेंगे कि यहाँ पर हमने एक कोस्टन लिया है जिसमें यह indoor करना है कि जो even पूरंग संख्या होती है वो 2Q के रूम में होती है और बिसम पूरंग संख्या जो होती है वो सब 2Q प्लस फार्म के रूम में होती है तो इसको हमको सिद्ध करना है कि एक संख्या है पूरंग संख्या है धन पूरंग पूरंग संख्या है 2Q form में कैसे होती है और विसम पूरंग संखे 2Q plus 1 के रूम में कैसे होती है यहाँ पर देखें हम Euclid Primerica से Euclid Primerica में हमने एक समिकर पड़ा है A बराबर BQ plus R अब यहाँ दिया हम माहल लेते हैं कि B कमान 2 तो क्या हो जाएगा? A बराबर क्या हो जाएगा? 2Q plus R अब यहाँ पर R का मान जो है B से कम होना चाहिए तो इसलिए R के मान चाहिए? या तो 0 होगा । या 1 होगा आता है एक बराबर कितना हो जाएगा? 2Q क्योंकि यदि R का मान 0 लेते हैं और A का मान क्या हो सकता है? 2Q plus 1 कोई भी बिसम पूरांग संख्या 4Q प्लस 1 और 4Q प्लस 3 के रूम में हो गई. तो यहाँ पर हम यूक्लेटर प्रमेरिका से क्या समीकर लेंगे A बराबर BQ प्लस R. अब यहाँ माल लेते हैं कि B बराबर 4 लेते हैं. तो क्या होगा A बराबर 4Q प्लस R. R का माल 4 से कम होना चाहिए इसलिए R का माल 0, 1, 2, 3 हो सकते हैं. तो हमको R का माल 0, 1, 2, 3 लेने पर हमको A का माल क्या संभाव हो सकता है? 4Q, 4Q प्लस 1, 4Q प्लस 2 और 4Q प्लस 3 जहाँ पर Q के हाए हमारा भागफल है. यहाँ पर चात्र देखेंगे कि हमने यहाँ पर देखा है एक समील कर लेखा हुए हाइस्ट कामन फैक्टर और LCM दोनों का गुणधफल उस संख्या के बराबर आता है. तो यहाँ पर एक उधान के दोरा समझाया गया है, सबसे यह संख्या जो लिखी है, इसको जो प्राइम लोइस्ट फैक्टर होते हैं, उनके गुणधफल के रूम में लिखा गया है, इसमें हम SCF और LCM, दोनों का गुणधफल करते हैं, तो वह संख्या के बराबर होती है, जिसे हमको उधान दिया हुआ है, आपको जी करना है कॉसंस, जिसमें दो संख्या दियें, उनके LCM और SCF ग्याद करेंगे, और उनका गुणधफल करेंगे, तो वह जो है, उन दोनों संख्या के गुणधफल के योग के बराबर आती है.